Good evening everyone. Audio को बता दीजिएगा, ऑडियो क्लियर है? आज के लेक्चर में हम लोग MARATHA EMPIRE को कंटिन्यू करते हुए कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को समझने की कोशिश करेंगे। तो अभी तक हम लोगों ने एक बेसिक इंट्रोडक्शन समझा है, आज हमने उसके आगे कैरी फॉरवर्ड करना है। लास्ट लेक्चर में कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो प्लीज़ पूछ लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो ये वाला पोर्शन ऐसा पोर्शन है जिसके बारे में बहुत सारे स्टूडेंट्स को उतने डिटेल में पता नहीं होता। तो हमारी कोशिश यही रहेगी कि इन लेक्चर्स की मदद से डिटेल में आपकी नॉलेज को इन्हेंस किया जा सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। Good evening everyone, we were discussing MARATHA EMPIRE and MARATHA EMPIRE में हम लोगों ने बात की थी अभी तक कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की। तो मैंने बताया था कि MARATHA EMPIRE का एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ था। मैंने बताया था शिवाजी महाराज का कोरोनेशन रायगढ़ में 1674 में हुआ है और उसके बाद उनका कॉन्टिन्यूस स्ट्रगल चलता रहा औरंगजेब के साथ। तो ये सारे पॉइंट हम लोगों ने डिस्कस कर लिए थे। हमने डिस्कस किया था कैसे शिवाजी महाराज के राइन के टाइम पीरियड में उनका लड़ाई होती है बीजापुर के साथ और साथ ही साथ मुगलों के साथ कॉन्टिन्यूसली। तो आज के लेक्चर में हम लोग बात करेंगे संभाजी महाराज के बारे में और उनके साथ साथ आगे की पॉलिटिक्स के बारे में। कुछ बेसिक चीजें हम लोगों ने डिस्कस की थी, उसी को कैरी फॉरवर्ड करते हुए आज आगे डिस्कस करते हैं। तो संभाजी भोसले यानी छत्रपति संभाजी महाराज दूसरे छत्रपति थे। हमको पता है कि शिवाजी महाराज के दो वाइफ और दो बच्चे थे। तो एक है संभाजी महाराज और दूसरे है राजा राम। तो इनकी जो मदर है संभाजी महाराज की, उनका नाम है साई बाई और ये है सोहरा बाई। तो इन सारी चीजों को ध्यान से समझते हुए अब हम समझते हैं। पहले हम बात करेंगे संभाजी भोसले का वो दौर जब वो छत्रपति नहीं बने थे, तब छत्रपति शिवाजी महाराज थे या राइस के टाइम पीरियड में, क्योंकि इनकी जो पॉलिटिकल जर्नी थी या इनकी जो जर्नी थी वो काफी छोटी उम्र में ही स्टार्ट हो गई थी। ये छत्रपति 1680 में बनते हैं, लेकिन उससे पहले भी इनका इंपॉर्टेंट रोल रहा था। जैसे कि मैंने बताया कि शुरुआत में इनको जब छोटे थे, 9 साल की उम्र में थे, तो पुरंदर की समझौते के तहत इनको जयसिंह फर्स्ट ऑफ अंबर के अंडर में पॉलिटिकल होस्टेज बना के भेज दिया गया था।
और ये सारे पॉइंट मैंने डिस्कस भी किए थे जयसिंह फर्स्ट के टाइम पीरियड के, कि कैसे ट्रीटी ऑफ पुरंदर में यह तय किया जाता है कि संभाजी महाराज काम करेंगे प्रिंस मुअज्जम के साथ। संभाजी महाराज को मुगल मनसबदार बना दिया जाता है उस समझौते के बाद, और चार साल 1670 तक वो मनसबदार बन के रहते भी। तो प्रिंस मुअज्जम के साथ वो काम किया करते थे। साथ ही साथ प्रताप राव गुज्जर जो कि इनके जनरल हुआ करते थे, वो भी उनके साथ ही थे। तो छोटी उम्र में इनका पॉलिटिकल करियर स्टार्ट हो गया था मनसबदार औरंगाबाद के इलाके के, इनके साथ प्रिंस मुअज्जम और प्रताप राव गुर्जर जो कि इनके जनरल थे। इनकी शादी हुई थी जीवूबाई से, जिनको येशुबाई भी बोलते हैं, जो कि डॉटर थी पिलाजी शिर्के की, और इनके दो बच्चे थे भवानी बाई और शाहू फर्स्ट। अब ये सारे बैकग्राउंड में आपको पता है, हमको पता है 1670 के आसपास औरंगजेब का अपने बच्चे के ऊपर ट्रस्ट खत्म हो रहा है, अपने वारिस के ऊपर ट्रस्ट खत्म हो रहा है। उनको ये लग रहा है कि ये और मराठा मिलकर हमको एलिमिनेट कर देंगे, और इसकी वजह से वो लोग संभाजी महाराज को जो दिया हुआ बेरार का इलाका था वो वापस लेने की कोशिश करते हैं। वो वापस ले लिया जाता है। ये ये बात शिवाजी महाराज को बिल्कुल पसंद नहीं आती, क्योंकि आपने मनसबदारी दी है, अब आप शक की बिना पे वो मनसबदारी वापस ले रहे हैं, तो ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आएगी और इसके बाद दोनों के बीच में लड़ाइयां फिर से स्टार्ट हो जाएंगी। तो 1670 से लगातार लड़ाइयां स्टार्ट होती है। 1674 में, good evening, good evening Muskan ji, 1674 में शिवाजी महाराज का रायगढ़ के एरिया में कोरोनेशन किया जाता है। Then कई जगह ऐसा बोला जाता है कि इस सारे प्रोसेस में बाकी सारी चीजें मैंने बताई थी, एलेज किया जाता है कि कुछ लोगों का कहना है कि शिवाजी महाराज के जो पुत्र थे उनको पन्हाला फोर्ट में इम्प्रीजन कर दिया गया था क्योंकि उनकी कुछ एक्टिविटीज थी, इरिस्पॉन्सिबल एक्टिविटीज, ऐसा एलेज किया जाता है। यानी ये चीजें आगे चल के इस तरीके से कि उनके इस बिहेवियर को कंट्रोल करने के लिए उनको पन्हाला फोर्ट में इम्प्रीजन करके रख दिया गया था भाई शिवाजी महाराज। अब ये एलेज्ड है, इसके लिए बहुत सारे अलग-अलग सोर्सेज आपको देखने को मिलेंगे, तब आपको तो यहाँ पे अलग-अलग वर्जन देखने को मिलता है डिफरेंट सोर्सेज। फिर ऐसा बोला जाता है कि पन्हाला फोर्ट से शिवाजी महाराज के जो पुत्र है संभाजी महाराज, जिनको पन्हाला फोर्ट में इम्प्रीजन कर रखा है, वो इस फोर्ट को एस्केप करके चले जाते हैं और दिलेर खान को ज्वाइन कर लेते हैं। अब ये दिलेर खान कौन है? ये दिलेर खान है मुगल वॉइसरॉय दक्कन के इलाके का, क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे मुझे हाउस अरेस्ट करके रखा हुआ है, इससे बेटर है कि मैं दिलेर खान के साथ रहूं, वहां पे मेरे को कम से कम आजादी मिलेगी। पर जब वो दिलेर खान जो कि मुगल वॉइसरॉय है दक्कन के इलाके का, उसके साथ रहते हैं, तो इनको पता चलता है कि ये मुगलों का एक प्लान है कि उनको अरेस्ट करके दिल्ली भेज दिया जाए और उसके बाद उनके फादर के साथ नेगोशिएट किया जाए।
इसीलिए वो उनको छोड़ के वापस आ जाते हैं और संभाजी को जब वापस आते हैं तो फिर से पन्हाला के किले में सर्वेलेंस के अंडर में रख दिया जाता है। तो शुरुआत के टाइम पीरियड में ये सारी चीजें चल रही थी उनके साथ। अब ध्यान से समझिएगा, अप्रैल के महीने में शिवाजी महाराज की मृत्यु होती है। छत्रपति शिवाजी महाराज हमारे बीच नहीं रहते अप्रैल के महीने में, और क्योंकि संभाजी महाराज पन्हाला फोर्ट में बंदी हैं तो राजा राम जी की जो मदर है तौराबाई, जो शिवाजी जी की सेकंड वाइफ है, वो राजा राम जी को गद्दी पे बैठाने की कोशिश करते हैं और इवन उनके साथ काफी ज्यादा और इन्फ्लुएंशियल कोर्टियर्स भी यही चाहते थे कि राजा राम जी को गद्दी पे बैठा दिया जाए। और ये बात पता चलती है संभाजी महाराज को, जो कि पन्हाला फोर्ट में इम्प्रीजन करके रखे गए। तो ही समहाउ मैनेज, और वो पन्हाला फोर्ट से भागते हैं, एस्केप करते हैं, रायगढ़ के किले पे कब्जा करते हैं और जून जुलाई के महीने के आसपास अपने आप को सेकंड छत्रपति अनाउंस करते हैं। तो एक चीज आपको क्लियर दिख रही होगी कि कैसे छत्रपति की पोजीशन के लिए यहाँ पे भी एक थोड़ा सा छोटा सा कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन संभाजी महाराज एंड उनकी जो स्टेप मदर है सोराबाई, उनके बीच में देखने को मिला। पर फाइनली इन सब के बावजूद सेकंड छत्रपति संभाजी महाराज बन चुके। ठीक है जी। तो गद्दी पे बैठते ट्वेंटी जुलाई 1680 में और अगले आने वाले 9 साल में वो एक ब्रेव वॉरियर की तरह मुगलों को मल्टीपल टाइम्स हराते और बाकी सारे प्लेयर्स को भी बहुत बुरी तरीके से हरा के काफी इस इलाके को डोमिनेट करके रखते। उनके जो आगे आने वाले 9 साल थे उनमें उन्होंने मराठास के साथ साथ, सॉरी, उनके मुगलों के साथ साथ सिद्धीस के साथ लड़ाई लड़ी, वोडियार्स के साथ लड़ाई लड़ी, पुर्तगालीज के साथ लड़ी, लड़ाई लड़ी। तो 1680 से लेके 1689 तक, जब तक कि इनको धोखे से मार नहीं दिया जाता बाय औरंगजेब, तब तक ये 9 साल तक काफी सारा डोमिनेट करते। ठीक है जी। तो गद्दी में कैसे बैठे, मैंने बताया कि इन्फ्लुएंशियल कोर्टियर जैसे अन्नाजी दत्तो और सोराबाई की जो कॉन्स्पिरेसी थी उससे बच के ये गद्दी पे बैठते हैं और आगे अगले 9 साल इसी तरीके से डोमिनेट करते हैं। शुरुआत करते हैं बुरहानपुर के सीज से। बुरहानपुर शहर वो था जहां पे जजिया टैक्स कलेक्ट करके स्टोर करके रखा जाता था। जजिया वो टैक्स है जो हिंदू से लिया जाता था। तो इन्होंने सबसे पहला शिकार बुरहानपुर को बनाया और वहां से सारे पैसे को लूट के अपने पास रख लिया। तो सबसे पहला हमला किया गया था बुरहानपुर।
अब इसके बाद औरंगजेब का जो चौथा बेटा है जिसका नाम अकबर है, वो मुगल कोर्ट से चला जाता है अपने फादर के साथ कुछ लड़ाई और कुछ विवाद के चक्कर में, और अपने साथ कुछ मनसबदार्स को भी लेके आ रहा है और ये सब लोग ज्वाइन कर रहे हैं दक्कन में उन लोगों को जो भी, जो कि रेबेलियंस है, जो रेबल्स है, जो कि औरंगजेब के खिलाफ है। इसके चक्कर में औरंगजेब को इस रेबेलियन को क्रश करने के लिए, अपने बेटे के रेबेलियन को क्रश करने के लिए अपने आप को औरंगजेब को औरंगाबाद लेके आना पड़ता है। याद रखिएगा ये औरंगाबाद वही जगह है जहां पे उसने बीवी का मकबरा भी बनाया था, जिसको सेकंड ताज या दक्कनी ताज भी कहते हैं। इसके बाद वो वापस कभी नॉर्थ नहीं जा पाया, तो अब वो औरंगाबाद आ गया और इसके चक्कर में जो रेबल्स हैं जो कि दक्कन के इलाके में इकट्ठा हुए हैं, जो औरंगजेब को हटा के अकबर को गद्दी पे बैठाना चाहते हैं, अकबर ये वो वाले अकबर नहीं, ये दूसरे अकबर है, औरंगजेब के बेटे अकबर है। उन रेबल्स को औरंगजेब हरा दिया है। तो अब ये अकबर अपनी जान बचाने के लिए मराठा से मदद मांगते हैं और संभाजी महाराज के अंडर में रिफ्यूज मांगते। तो अगले कुछ साल, पांच साल तक अकबर संभाजी महाराज के साथ ही रहते हैं, इस उम्मीद के साथ कि संभाजी महाराज अपनी फोर्सेस देंगे और वो औरंगजेब से गद्दी छीन पाएंगे। पर ऐसा कुछ मौका बनता नहीं है और फाइनली संभाजी महाराज अकबर की मदद करते हैं पर्शिया भागने में, पर्शिया जाने में। यानी औरंगजेब के बेटे को पर्शिया भेज दिया गया। क्यों भेजा गया? क्योंकि वो रेबल कर रहा था, औरंगजेब इनको एलिमिनेट करना चाहता था। लेकिन औरंगजेब एक बार औरंगाबाद आ गया, दक्कन के इलाके में आ गया, तो वो वापस नॉर्थ नहीं जा पाया। उसने बहुत कोशिश की संभाजी महाराज और उनकी फोर्सेस को हराने की, लेकिन कुछ चीजें उसके कंट्रोल में कभी नहीं आई। क्यों नहीं आई उसको हम समझते हैं। तो अभी तक हमने संभाजी महाराज के टाइम पीरियड में क्या क्या हुआ है, बुरहानपुर की लड़ाई समझी, और साथ ही साथ हमने समझा कि कैसे अकबर के रेबेलियन की वजह से औरंगजेब को गद्दी छोड़ के औरंगाबाद आना। 1682 से ही औरंगजेब ने कोशिश की कि कहीं ना कहीं एलिमिनेट किया जाए या कुछ ना कुछ किलों पे कब्जा किया जाए। तो पहली कब्जा करने की कोशिश की गई रामसेस पे, रामसेस के किले पे, लेकिन पांच महीने की कोशिश के बावजूद भी ये फेल हो गया, क्योंकि संभाजी महाराज ने बहुत अच्छे से तैयारी कर रखी थी। आने वाले टाइम पीरियड में भी मुगल कोशिश करेंगे अपनी स्ट्रेंथ के बेसिस पे कि हमारे नंबर ज्यादा है, हमारे नंबर ज्यादा है तो हम आसानी से कब्जा कर लेंगे। लेकिन जो मिलिट्री स्ट्रेटेजी अपनाई गई थी बाय मराठास, गुरिल्ला वॉरफेयर की टेक्निक्स हो गई, या किस तरीके से कहां पे लड़ाई लड़नी है और कब लड़ाई नहीं लड़नी है, इसका केयरफुल एनालिसिस उन्होंने लोगों ने कर रखा था।
तो ये सारी प्लानिंग की वजह से डिस्पाइट द फैक्ट कि औरंगजेब के पास ज्यादा फोर्सेस है, वो कभी हरा नहीं पाया संभाजी महाराज। तो काफी लंबे टाइम पर तक वो ये कोशिश करता रहा। उसके बाद उसने सोचा कि सीधे कैपिटल पे हमला किया जाए, कोंकण वाले इलाके पे हमला कर दिया। इसमें भी जब उसने कोंकण के इलाके में हमला किया 1684 में, तो इसकी बहुत बुरी हार हुई है। किसकी? औरंगजेब की, क्योंकि जो वहां की फोर्सेस थी वो यहाँ की क्लाइमेट को बर्दाश्त नहीं कर पाई मुगल की फोर्सेस, और मराठा स्ट्रेटजी की वजह से इनको ये बहुत बुरी हार देखने को मिली। तो ये समझ में आया? यस और नो बताइए। यहां तक कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। अब हम बात करते हैं एक ऐसे किले की जिसको ऐसा माना जाता है कि जिसको कब्जा करना, जिसपे सीज करना इंपॉसिबल है, इस तरीके से माना जाता है। इस किले के ऊपर काफी सारी डॉक्यूमेंट्रीज भी बनी है जिसको कहते हैं जंजीरा का किला। ये किला आइलैंड पे है जी, और ये था कंट्रोल पे सिद्धीज के अंडर में। ये सिद्धीज एक्चुअली में लैंड पे भी कंट्रोल किया करते थे, लेकिन संभाजी महाराज ने इनको मजबूर कर दिया कि इनके आइलैंड के अलावा बाकी सारे इलाके से इनको भगा दिया गया था। तो इनका इकलौता सेंटर बचा था, दैट इज आइलैंड, और उस आइलैंड के जो किला है उसका नाम है जंजीरा। अब ये सिद्धीज कौन है? ये एबिसियन है, मुस्लिम्स है, हबशी मुस्लिम्स हैं, और ये कोंकण कोस्ट के ऊपर कंट्रोल किया करते थे। लेकिन संभाजी महाराज ने इनको रैपल करके सीधे बोला कि आप सिर्फ और सिर्फ आइलैंड तक, इनको फोर्स कर दिया कि वहीं पे ये रह जाएं, लिमिटेड रह जाए। अब अगला अटेम्प्ट यह है कि ये जंजीरा के किले पे भी कब्जा किया जाए। इसके ऊपर, किले के ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज भी बनी है, जैसे बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म से आप देखते हैं डिस्कवरी प्लस वगैरह, तो उन्होंने डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाई है कि क्यों ये किले को कब्जा करना बहुत मुश्किल था। तो संभाजी महाराज के द्वारा लीड की हुई आर्मी कोशिश करती है, 30 दिन तक इस आइलैंड को कब्जा करने की कोशिश करती है, लेकिन वो इस आइलैंड के डिफेंसेस को ब्रीच नहीं कर पाते क्योंकि उसकी लोकेशन बड़ी स्ट्रेटेजिक। फिर कोशिश की जाती है कि कुछ लोगों को भेजा जाए एज डिफेक्टर, ये दिखाने के लिए कि हम लोग मराठास के डिफेक्टर है और आप लोग हमको मदद करें, पर ये वाला प्लान, ये वाला प्लान भी फॉइल हो जाता है। ये जो जंजीरा का सीज है ये लगभग सक्सेसफुल नहीं होता है, क्योंकि at the same time Siddhis की मदद करने के लिए मुगल हमला कर देते हैं फ्रंट को बदलने के लिए इनकी कैपिटल पे। तो आप ये समझिए कि ये रायगढ़ किला है, रायगढ़ का फोर्ट है, और ये आइलैंड है, और इधर से मुगलों ने इधर हमला कर दिया रायगढ़ के ऊपर।
तो अभी तक जो सीज था, जो किलेबंदी कर रखी थी, अब वो किलेबंदी को वापस हटाना पड़ेगा ताकि रायगढ़ को डिफेंड किया जा सके, जिसकी वजह से ये जंजीरा का किले का जो सीज है वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया, क्योंकि आर्मी सारी वापस बुलानी पड़ी। तो ये जंजीरा का सिद्दी का लड़ाई 1682 में हुई है, याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। और जैसा मैंने बताया, चाहे तो आप लोग डॉक्यूमेंट्री भी देख सकते हैं जिसमें आपको पता चलेगा कि ये इतना मुश्किल क्यों था इस जंजीरा के आइलैंड को कब्जा करना। अब वहां पे तो कब्जा नहीं कर पाए, लेकिन इन्होंने कोशिश की अंजदीप आइलैंड पे कब्जा करने की, क्योंकि इनका एक और एनिमी था जिसका नाम था पोर्टुगीज। हम सबको पता है कि पोर्टुगीज की इंडिया में एंट्री 1498 में हो चुकी है with the arrival of Vasco da Gama, and 1505 के बाद से तो वो एक एक्टिव प्लेयर है इस खासकर वेस्ट कोस्ट के इलाके में। और ये जो पोर्टुगीज हैं ये मुगलों को हथियार दे रहे थे, मुगलों की मदद कर रहे थे। तो इस पूरे बैकग्राउंड में इन्होंने सोचा कि इन अंजदीप आइलैंड या जिसको अंजदीवा आइलैंड बोला जाता है उस पर से पोर्टुगीज को एलिमिनेट किया जाए। ये आइलैंड भले ही कर्नाटक के पास आपको दिख रहा हो, लेकिन ये आज की डेट में गोवा के कंट्रोल में आता है। ठीक है जी, तो आज की डेट में कहाँ है, गोवा के कंट्रोल में आता है, इतना समझ के रखिएगा। तो पोर्टुगीज कॉलोनी गोवा की यहाँ पे इन्होंने फोर्स भेजी और मजबूरन इनको पोर्टुगीज को अपनी जान बचा के भागना पड़ा। लेकिन एक वापस से रिटेलिएशन होता है 200 पुर्तगालीज का, नेवल फोर्स का, जिसकी वजह से कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाता है दोनों के बीच। तो पोर्टुगीज है ये मुगलों को हथियार सप्लाई किया करते थे जैसा मैंने बताया, और साथ ही साथ ये पोर्टुगीज को अलाउ भी किया करते थे मुगल की आप हमारे इलाके से मूव कर सकते। इसीलिए इनको काउंटर करने के लिए संभाजी महाराज ने ब्रिटिशर्स के साथ एक डिफेंसिव ट्रीटी साइन की, क्योंकि पता है कि पोर्टुगीज को अगर हमको हराना है या उनके हथियारों को लड़ना है हमको, तो हमारे पास भी अच्छे क्वालिटी के हथियार होने चाहिए जो कि ब्रिटिशर्स हमको प्रोवाइड करा सकते हैं, क्योंकि ब्रिटिशर्स और पोर्टुगीज एक दूसरे के एनिमी हैं। तो एक तरफ पोर्टुगीज और मुगल थे, दूसरी तरफ ब्रिटिशर्स और मराठास का एक एसोसिएशन। तो ये अंजदीवा आइलैंड के ऊपर इन्होंने इस तरीके से इस पे सीज किया। एंड लास्ट लड़ाई है that is Maratha Mysore war, जो कि वोडियार डायनेस्टी से, और ये वोडियार डायनेस्टी का आपको नाम सुनने को मिलता रहेगा।
वोडियार डायनेस्टी के राजा चिक्का देवराज से लड़ाई चल रही है जी, और चिक्का देवराजा को हरा के उनसे फोर्स किया है कि आप हमका हमारा साथ दीजिए, हमको ट्रिब्यूट दीजिए, और चिक्का देवराज को एक करोड़ ह्यून्स का ट्रिब्यूट देना भी पड़ा है। कितने का? एक करोड़ ह्यून्स का ट्रिब्यूट देना पड़ा है किनको? संभाजी महाराज। और इस ट्रीटी को भी ट्रीटी ऑफ सेरिंगापट्टनम बोला जाता है। ये वही वोडियार डायनेस्टी है जिसके अंडर में काम करने वाला एक ऑफिसर हैदर अली कुछ टाइम बाद वोडियार डायनेस्टी को एलिमिनेट करके खुद सुल्तान बन जाएगा। और हैदर अली की लड़ाई अंग्रेजों के खिलाफ हुई थी और हैदर अली का ही बेटा था टीपू सुल्तान। तो अब सारी कनेक्शन आपको जोड़ रहे होंगे कि मैसूर के इलाके में हैदर अली से पहले भी वोडियार डायनेस्टी थी जिनकी लड़ाई मराठास के साथ अभी चल रही है, एंड जब ब्रिटिशर टीपू सुल्तान को एलिमिनेट भी कर देंगे तो उसके बाद भी कौन गद्दी पे बैठेगा? Then also Wodeyar dynasty. तो ये सारी लड़ाइयां मैंने डिटेल में बताई हैं, 1682 से लेके अलग-अलग लड़ाइयां किस तरीके से चल रही थी। तो 1682 से 1684 के बीच की सारी लड़ाइयां हम लोगों ने बात की हैं। अब बात करते हैं कि कैसे संभाजी महाराज की मृत्यु हुई। देखिए एक चीज याद रखिएगा, इनके बहुत इंपॉर्टेंट एक जनरल थे जिनका नाम था हंबीराव मोहंते। प्रताप राव गुज्जर जो मैंने अभी बताया ये इंपॉर्टेंट जनरल थे, उनके बाद हंबीराव मोहंते इंपॉर्टेंट थे और वो काफी इन्फ्लुएंशियल थे, काफी पावरफुल थे एंड संभाजी महाराज की पावर उनके वजह से काफी ज्यादा बढ़ गई थी। ठीक है, 1687 में एक लड़ाई होती है जिसको कहते हैं बैटल ऑफ वाई। सरजा खान को उधर से औरंगजेब भेजता है जिसका एक ही मकसद था कि रायगढ़ पे कब्जा करना है। रायगढ़ कैपिटल है जी, इतना आपको पता होना चाहिए, मैंने बताया ना कोरोनेशन रायगढ़ से ही हुआ था। तो सरजा खान को औरंगजेब भेजता है और अब तक थोड़ी सिचुएशन चेंज हो चुकी है क्योंकि जब वो लगातार औरंगजेब मराठास को नहीं हरा पा रहा था तो उसने अपना टेक्निक को बदला और पहले बीजापुर और गोलकोंडा पे कब्जा किया। अब वो बीजापुर एंड गोलकोंडा पे कब्जा कर चुका है एंड अब उसकी पावर काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुकी है। तो इस पूरे बैकग्राउंड में उधर से अपने जनरल सरजा खान को भेजता है और इधर से मराठास की कमांडर थे हंबीराव मोहिते, काफी ज्यादा ब्रेव वॉरियर थे। अब इस लड़ाई में इन जनरल कहते हैं कि मराठास की जीत हुई, लेकिन जो ब्रेव वॉरियर थे हंबीराव मोहिते, उनको उनकी डेथ हो गई। अब इनकी डेथ होने के बाद काफी ज्यादा, भले ही इनिशियल विक्ट्री मिल गई हो, लेकिन वीकनेस अब देखने को मिलेगी, क्योंकि मराठास के वो जनरल हुआ करते थे, लीडर थे, कमांडर थे, ठीक है। क्योंकि हंबीराव मोहिते के बाद बहुत सारे ट्रूप्स ने उनको डेजर्ट कर दिया और इनके जो राइवल इन्हीं के परिवार में चल रहे थे उनको उनके साथ मिल गए। अब इस पूरे बैकग्राउंड में दो साल बाद 1689 में संभाजी महाराज अपने सारे कमांडर्स की मीटिंग बुलाते हैं संगमेश्वर में, ताकि मुगल फोर्सेस के जो ऑनस्लॉट है उनको कैसे टैकल किया जाए, उनसे कैसे निपटा जाए, उसके लिए प्लानिंग करने के लिए बुलाया गया। उन्हीं के जो राइवल हैं गनोजी और औरंगजेब के कमांडर मुकारब खान एक प्लान बनाते हैं। उनको पूरी इंफॉर्मेशन थी कि संगमेश्वर में सब लोग मिल रहे हैं और एक एम्बुश करके मार दिया जाता है, कैप्चर कर लिया जाता है। तो 1 फरवरी 1689 को संभाजी महाराज और उनके एडवाइजर कवि कैलाश को पकड़ के बहादुरगढ़ ले जाया जाता है, जहां पे औरंगजेब उनको एलिमिनेट करवा देता है, उनको एग्जीक्यूट करवा देता है। तो इस तरीके से खुद के घर के अंदर से कुछ धोखा और गद्दारी की वजह से संभाजी महाराज को ये नुकसान देखने को मिलता है। तो इसके बाद के आगे की कहानी को समझने के लिए अब ध्यान से समझिए। अब औरंगजेब के लिए बड़ा आसान है कि रायगढ़ पे कब्जा करना और उसको अपनी कैपिटल बना लेना। रायगढ़ पे कब्जा करना और उसको अपनी कैपिटल बना लेना। और रायगढ़ में कौन है जी? अभी सब है शाहू महाराज, जो कि संभाजी महाराज के बाद उनके अगले वारिस है, इनकी मदर है। राजा राम है और उनकी वाइफ्स हैं और आगे वारिस हैं। तो ऐसा बोला जाता है कि रायगढ़ के ऊपर, किले के ऊपर जब हमला होना तय था तो शाहू महाराज की जो मदर है वो राजा राम से कहती हैं कि क्योंकि भले ही किला बहुत मजबूत है लेकिन जब ये सीज रखा जाएगा तो हमको एक जगह नहीं रहना चाहिए ताकि हम लोग मुगलों से लगातार लड़ाई लड़ सके, इसलिए तुम अपने परिवार को लेके दूर चले जाओ और मैं इस किले को संभालती हूँ, मैं बहादुरी से इस किले को बचाने की कोशिश करूंगी। ऐसा बोला जाता है कि ये बात सुन के राजा राम काफी भावुक हो जाते हैं, आशीर्वाद लेते हैं और उसके बाद चले जाते हैं जिंजी के इलाके में। मुगलों की सेना का हमला होता है, मुगलों की सेना का हमला होता है और इस पूरे बैकग्राउंड में शाहू फर्स्ट को अरेस्ट कर लिया जाता है, शाहू फर्स्ट को किडनैप कर लिया जाता है, अपने साथ ले जाया जाता है और इस पूरे बैकग्राउंड में राजा राम को कोरोनेट करके तीसरे छत्रपति अनाउंस कर दिया जाता है, क्योंकि अब कोई और ऑप्शन नहीं है और वो अपनी कैपिटल को शिफ्ट करते हैं जिंजी के किले की तरफ, क्योंकि रायगढ़ वाला किला उनके हाथ से अब जा चुका है, रायगढ़ पे तो कब्जा हो गया है औरंगजेब का। ठीक है, राजा राम जी की तीन वाइफ थी। ठीक है, तो राजा राज राजा राम जी की तीन वाइफ थी। पहली का नाम था जानकी बाई, दूसरी का नाम था ताराबाई और तीसरी का नाम था राजस बाई। ये जानना भी जरूरी है क्योंकि आगे परिवार का डिवीजन इसी तरीके से होगा, आगे भी और काफी सारे पावर सेंटर डेवलप होंगे। जब हम इस मैप को देखते हैं, ध्यान से देखिएगा, तो आपको देखने को मिलेगा ये तो शिवाजी टू एंड उनके जो ब्रदर हैं, जो उनके स्टेप ब्रदर हैं, क्योंकि राजा राम की जो वाइफ थी उनके बीच में भी अलग-अलग पावर सेंटर को लेके कॉन्फ्लिक्ट हो गया और यहाँ पे भी दो पावर सेंटर बन जाते हैं। इस पूरे बैकग्राउंड में शाहू फर्स्ट और उनकी मदर होस्टेज है, कब्जा कर रखा है औरंगजेब ने। यहां तक कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो प्लीज पूछ लीजिए, फिर हम आगे मूव करते हैं। तो ये ऐसी चीजें हैं जो काफी ज्यादा डिटेल में मैंने इसलिए बताई है ताकि आप लोगों को क्लियरिटी बनी रहे। तो चलिए बात करते हैं। ग्यारह साल के जो इनका राइन था, इसमें लगातार लड़ाइयां चलती रही मुगलों के खिलाफ। इनके बाद इनको सक्सीड करते हैं इनके बेटे शिवाजी टू और इनकी रिजेंट बनती है ताराबाई। ऐसा बोला जाता है कि जो इनकी एक वाइफ थी वो इन्हीं के साथ अपनी जान दे देती है, जो बड़ी वाइफ जिनका नाम था जानकी बाई। तो बैटल ऑफ रायगढ़ हुआ जिसमें मुगल एम्पायर और MARATHA EMPIRE के बीच में हुआ। मुगल एम्परर औरंगजेब ने जुल्फिकर खान को बोला था कि राजा राम जी को पकड़ के लाना है। मुगलों ने रायगढ़ पे हमला किया, रायगढ़ का किला गिर गया, लेकिन राजा राम जी स्केप कर चुके थे जैसा मैंने बताया। शाहू एज अ चाइल्ड को उनको प्रिजनर ले लिया गया along with his mother by Mughal Sardar Zulfikar Khan Nusrat Jang, और इसको कहते हैं बैटल ऑफ रायगढ़, जैसा मैंने अभी आपको बताया। तो ये कैसे सक्सेशन हुआ, कैसे कैप्चर किया गया, मैंने अभी आपको बताया।
किस किस को कब्जा किया गया था? शाहू महाराज और सकवर बाई को कब्जा करके रख लिया गया था और इनको रिलीज किया जाता है औरंगजेब की डेथ के बाद। और इनको रिलीज करते हैं मोहम्मद आदम शाह, जिसको आप बहादुर शाह भी कहते हैं, पहले बहादुर शाह। तो औरंगजेब की डेथ के बाद इनको रिलीज किया जाता है। इतने लंबे टाइम पीरियड तक ये 18 साल कैद में ही रहते शाहू महाराज, और इनको रिलीज भी इसी कंडीशन में किया जाता है कि आपको क्लेम करना है मराठा की गद्दी पे। उनकी मदर इनकी होस्टेज ही रहती है मुगलों की। तो आप देखिए किस तरीके से आपस में ही लड़ाया जा रहा है, आपस में ही पावर सर्कल एंड फ्रंट्स को खड़ा किया जा रहा है बाय मुगल्स। तो राजा राम जी की जो डेथ होती है 1700 में एट सिंहगढ़ नियर पुणे महाराष्ट्र, और लंग डिसीज से होती है। जानकी बाई उनकी जो विडो है वो सती करती हैं। उनकी दूसरी वाइफ ताराबाई उनके छोटे बेटे शिवाजी टू को अगला छत्रपति क्लेम करती हैं और उनके रेजेंट के रूप में रूल करने लगती हैं। जो जो ये शाहू महाराज को इस पूरे बैकग्राउंड में औरंगजेब की डेथ के बाद रिलीज किया जाता है और इसके बाद शाहू महाराज की लड़ाई होती है इस गद्दी के लिए, छत्रपति की पोजीशन के लिए अगेंस्ट शिवाजी टू, और शिवाजी टू की रेजेंट है ताराबाई। तो इस पूरे बैकग्राउंड में इनको अपना किला छोड़ के कोल्हापुर की गद्दी को, जब ये पूरी लड़ाई होती है तो ये सारे बैकग्राउंड में शाहू महाराज जीत जाते हैं और ये अपनी सेपरेट राइवल सीट खड़ी करती हैं, अपना सेपरेट डोमेन बनाती है जिसका नाम था कोल्हापुर। तो ये कोल्हापुर से अपना पावर सर्कल स्टार्ट करती हैं, क्योंकि जो मेन सेंटर था वहां पे इनकी डिफीट हो चुकी है। शाहू महाराज को बहुत सारे ऑफिसर्स मदद करते हैं, जिसमें खास थे पेशवा। तो इस पूरे बैकग्राउंड में अब दोबारा से शाहू महाराज जो कि 18 साल से कैप्टिव थे वो बन चुके हैं छत्रपति। लेकिन कोल्हापुर लाइन पे भी वो जो वाइफ्स के दो वाइफ्स हैं उनके बीच में लड़ाई चली, जो मैंने अभी आपको पिक्चर में दिखाया था। राजस बाई शिवाजी टू को हटा के अपने बेटे को, जिनका नाम था संभाजी सेकंड, उसको गद्दी पे बैठा देती। ये कोल्हापुर लाइन आज भी चलती है बाय नेचुरल सक्सेशन, और यहाँ के जो वारिस है उनको ऐसे ही माना जाता है कि मराठा परिवार की लीनिएज लीनिएज को ये कंटिन्यू कर रहे हैं, उनकी लेगेसी को ये लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। तो उम्मीद है ये सारे पोर्शन में भी आपको कोई डाउट नहीं होगा। ये वो चीजें थी जो अभी आप लोगों को वैसे बड़ा कंफ्यूज करती हैं, लेकिन मैंने इनको डिटेल में बता दिया। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो प्लीज पूछ लीजिए।
इसमें कोई भी डाउट हो तो प्लीज पूछ लीजिएगा। अब हम बात करते हैं आगे वाले प्लेयर की, दैट इज ताराबाई जी के बारे में भी बात करना बड़ा जरूरी है। ओके बोरांग जी, तो अभी तक हम लोगों ने क्या बात की कि शिवाजी महाराज के बाद गद्दी में संभाजी महाराज बैठे, संभाजी महाराज के बाद गद्दी पे बैठना था शाहू को, कि शाहू जी 18 साल की कैप्टिविटी में रहते हैं और इस पूरे बैकग्राउंड में संभाजी महाराज के भाई राजा राम गद्दी पे बैठते हैं। राजा राम जी के बाद उनके जो बेटे हैं शिवाजी टू, अलॉन्ग विथ उनकी रिजेंट ताराबाई इस पूरी गद्दी को कंट्रोल करती है। शाहू महाराज को रिलीज किया जाता है, दोनों के बीच में लड़ाई होती है, शाहू महाराज जीत जाते हैं और Shivaji two and Tarabai Kolhapur line बना लेते हैं, अपनी पावर सेंटर को नया सेंटर बना देते हैं, मेन किले को छोड़ के कोल्हापुर के किले से रूल करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे भी इनको हटा के इनकी जो सेकंड वाइफ है राजा राम जी की थर्ड वाइफ जिनका नाम है राजसबाई, वो इनको एलिमिनेट करा के अपने बेटे संभाजी सेकंड को गद्दी पे बैठा देते और ये कोल्हापुर लाइन आज भी कंटिन्यू करती है। और इधर सारा चीज, सारी पावर शाहू जी महाराज के हाथ से पावर चली जाती है पेशवा के हाथ। वो पेशवा के हाथ में पावर कैसे जाती है उसके बारे में बात करते हैं, पर उससे पहले हम बात करते हैं ताराबाई के बारे में। देखिए, अगर हम पूरे इतिहास में कुछ इंपॉर्टेंट लेडीज के बारे में बात करें, खासकर medieval history के बारे में जब हम बात करते हैं तो रजिया सुल्ताना का नाम हमको दिखता है। उसके अलावा चांद बीवी का नाम को भी हमको देखना है जो अकबर के खिलाफ लड़ रही थी। रानी दुर्गावती, गोंड की रानी, वो भी अकबर के खिलाफ लड़ाई लड़ती हैं। उसी के तरीके से ताराबाई भोसले जी का नाम भी काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि औरंगजेब के खिलाफ काफी लंबे टाइम पीरियड तक ये रेजेंट थी और सारी पावर कंट्रोल कर रही थी, और उस सिचुएशन में ये कंट्रोल करना अपने आप में काफी काबिले तारीफ है। तो 8 साल के लिए ये रेजेंट रहती है of Maratha empire and she was the queen of Chhatrapati Rajaram Bhosle, जैसे मैंने बताया। तो वो 8 साल तक जब शिवाजी महाराज, जो शिवाजी टू है वो छोटी हैं, तब तक पूरी एम्पायर को कंसोलिडेट करके रखना ताकि वो टूट ना जाए, ये इंपॉर्टेंट रोल था। कई बार जब लड़ाई लड़नी होती थी तो कई बार ये लीड भी करती थी। तो ताराबाई भोसले जी का काफी इंपॉर्टेंट रोल है, इसको आप डिनाई नहीं कर सकते। और जो ब्रेव वॉरियर्स की जो सीरीज है, जो लेडीज की सीरीज है, उसमें आपको इनका नाम भी लिस्ट किया जा सकता है आसानी से, ठीक है। तो बहुत सारी लड़ाइयों में ये खुद कमांड पे भी रहती थी।
जैसा मैंने बताया कि एक्चुअली में ये सारी चीजें इन्हीं के कंट्रोल में चल रही थी, लेकिन जब शाहू महाराज को छोड़ दिया गया, आजम खान जो कि अगले औरंगजेब की डेथ के बाद अगले जो राजा बने, उसके बाद जो लड़ाई हुई, उस लड़ाई में ये कॉन्फ्लिक्ट आगे बढ़ा और इस बैटल के बाद सारी पावर शाहू महाराज के हाथ में आ गई है। और शाहू महाराज के हाथ में भी क्या पावर आ गई है, वो एक तरीके के नॉमिनल हेड बन गए हैं। सारी पावर एक्चुअली में पेशवा के हाथ में आ गई है, क्योंकि पेशवा ने मदद की थी शाहू महाराज को अगेंस्ट ताराबाई। ठीक है, तो शाहू महाराज एक्चुअली में प्रिवेल क्यों करते हैं, क्योंकि लीगली उनकी पोजीशन बड़ी स्ट्रांग थी और बहुत सारे ऑफिसर इस बात की वजह से ही उनका साथ देते हैं, because he was the rightful claimant of that position. So in that condition, Tarabai established Kolhapur branch and she was deposed in 1740 by Raja Ram's other widow, जिनका नाम राजसाबाई थी, जैसे मैंने बताया। और ताराबाई और उनके बेटे को संभाजी सेकंड, जो कि अब गद्दी पे बैठे कोल्हापुर में, उन्होंने इम्प्रिजन कर लिया। शिवाजी टू की डेथ हो जाती है 1726 में एंड ताराबाई बाद में कंसाइल कर लेती है छत्रपति शाहू के साथ और सतारा में रहती है but without any political power. तो ये चीजें इस तरीके से फैमिली में पैन आउट हो रही है। अब देखिए, शाहू महाराज ने ताराबाई की जो पूरी वो लड़ाई थी उनको हराया with the help of Balaji Vishwanath, जो कि इंपॉर्टेंट ऑफिशियल बने, और कुछ टाइम बाद इनको मेन पावर बना दिया और जो पेशवा की पोजीशन है वो मेन पावर बन गई और छत्रपति की पोजीशन नॉमिनल हेड वाली पोजीशन बन गई, जैसे आप कह सकते हैं कि एक तरीके से प्रेसिडेंट की पोजीशन होती है। रियल पावर, रियल इन्फ्लुएंस अब पेशवा के हाथ में आने लग गया। तो बालाजी विश्वनाथ के पेशवा बनने के बाद एक सीरीज ऑफ इंपॉर्टेंट पेशवाज आएंगे जो एक एक करके मराठा एम्पायर्स को आगे अलग अलग जगह पे एक्सपेंड कराएंगे, लेकिन छत्रपति की पोजीशन अब टाइटुलर हेड की तरह रह जाएगी। Peshwa will occupy the central position. तो अब हम बात करेंगे इन्हीं पेशवास के बारे में। तो ऐसा नहीं कि पेशवा पहली बार बन रहे थे, लेकिन पेशवास को इतनी पावर अब पहली बार मिल रही थी। जैसे मैंने शिवाजी महाराज के टाइम पर में भी बताया था कि उनके भी पेशवा हुआ करते थे, वो सारी चीजें हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके। लेकिन तब वो पेशवा उतना ज्यादा ऐसे पावर को एंजॉय नहीं किया करते थे। उनके पेशवा का नाम था मोरोपंत त्रिंबक पिंगल।
तो बालाजी विश्वनाथ के पेशवा बनने के बाद शुरुआत में छोटे ऑफिशियल रहे थे, लेकिन स्टेप बाय स्टेप इन्होंने पावर गेन की थी। शाहू को लॉयल सर्विसेज देती रही और उनके एनिमीज को स-, अ, उनके एनिमीज को सप्रेस करने में इन्होंने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। अपने पेशवा रहते रहते अपनी पोजीशन की काफी ज्यादा वैल्यू इन्होंने बढ़ा दी। इवन 1719 में इन्होंने फारूक सियार की मदद की। वहां के जो किंग मेकर बन के बैठे थे सैयद ब्रदर्स, उनमें से एक ब्रदर को एलिमिनेट किया, जिसकी वजह से फारूक सियार ने इनको काफी सारे राइट दिए, ये काफी सारे इलाके की टैक्स कलेक्शन की पावर इनको दे दी गई। वो इलाका जो अभी तक मुगलों के कंट्रोल में था, क्योंकि आपको मुगलों की पॉलिटिक्स को भी समझना पड़ेगा। मुगलों की पॉलिटिक्स औरंगजेब की डेथ के बाद काफी ज्यादा फ्लक्चुएटिंग हो जाती है। पहले गद्दी पे बैठते हैं बहादुर शाह, फिर जहांदर शाह को बैठा दिया जाता है, लेकिन जहांदर शाह के बाद सारी पॉलिटिक्स को कहीं ना कहीं क्लेम कर रहे हैं द ब्रदर्स, सैयद ब्रदर्स, जिनको किंग मेकर बोला जाता है। वो एक इंडिविजुअल की मदद करके एक को राजा बनाते हैं, दूसरे को मरवा देते हैं, ये सारा वो करवा रहे थे। इसीलिए इस पूरे बैकग्राउंड में बालाजी विश्वनाथ की मदद के बाद फारूक सियार ने बोला कि हाँ जी, हम एक्सेप्ट करते हैं शाहू महाराज को कि वो मराठा किंग है, और साथ ही साथ उनको बोला कि आप बहुत सारे इलाके में से टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं जो एक्चुअली में हमारे कंट्रोल में आता था। कौन सा टैक्स? चौथ एंड सरदेशमुखी, कर्नाटक और मैसूर के इलाके से टैक्स करना अलाउ कर दिया गया। Hello Nitish ji, I am good, what about you? तो इनके बाद बालाजी विश्वनाथ के बाद हम लोगों को बात करनी है बाजीराव के बारे में। आप में से कितने लोगों ने बाजीराव का नाम पहले ही सुना है? बताने की कोशिश करिए, आप लोगों ने दोबारा ना, पहले नाम सुना है इनका? तो आप लोगों ने नाम सुना, एक मूवी आई थी बाजीराव मस्तानी। तो इनके बाद जो एक्चुअली में बालाजी विश्वनाथ के बेटे हैं और ये अगले पेशवा बनते हैं, बहुत छोटी उम्र में ही पेशवा बन जाते हैं। बालाजी के बारे में ऐसा बोला जाता है कि इन्होंने इकतालीस लड़ाइयां लड़ी थी, जिसमें से एक भी लड़ाई नहीं हारी। ठीक है जी। तो इनके बारे में हम लोग बात करते हैं। बाजीराव ये बड़े बेटे थे बालाजी विश्वनाथ के, और इनके टाइम पीरियड में सिस्टम ऑफ कॉन्फेडरेसी डेवलप हुआ, यानी अलग-अलग ऑफिसर्स को अलग-अलग पावर दे दी जाती थी और उनको बोला जाता था एक्सपेंशन के लिए।
बहुत सारे अलग अलग जो नए मराठा फैमिलीज थी वो प्रोमिनेंट बनने लग गई और उनकी अथॉरिटी अलग अलग प्लेसेस पे स्टैब्लिश होने लग गई। जैसे बड़ौदा में जो एक्स कॉन्फेडरेसी थी उसको गायकवाड़ की कॉन्फेडरेसी कहते थे। तो इट इज लाइक ये पावर सेंटर बन गए। शुरुआत में सारी पोजीशन छत्रपति की पोस्ट के अंडर में हुआ करती थी, फिर पेशवा की पोस्ट के अंदर में गई। अब पेशवा से भी पावर और डिसेंट्रलाइज एक तरीके की कॉन्फेडरेसी डेवलप हो रही। तो पेशवा मुखिया तो है लेकिन बाकी सारे लोग अपने लोकल एरिया के छत्रप है, वो एक्सपेंड कर रहे हैं, MARATHA EMPIRE ही एक्सपेंड हो रही है लेकिन वो कहीं ना कहीं अपनी खुद की पावर को भी इंजॉय कर रहे हैं। तो इसको छोटे से एग्जाम्पल की तरीके से समझते हैं, एक छोटे से पिक्चर की समझ की तरीके से मदद से समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए पेशवा है जो कि सेंटर के इलाके में और अलग-अलग इलाके में एक्सपेंशन करने वाले उनके अलग-अलग छत्रप है। तो कहने को ये सारा मराठा ही एम्पायर है, लेकिन ये छत्रप ने क्योंकि एरिया एक्सपेंड कराया तो ये भी पावर होल्ड करते थे और कई-कई बार इनकी आपस में क्वेरल हो जाती थी, आपस में लड़ाई हो जाती थी। इवन आगे चल के इनकी वीकनेस का कारण ही आपस की लड़ाई हुई है, आपस के क्वेरल्स हुए हैं, क्योंकि ये साथ कम रहते थे रादर देन अपने एरिया को एक्सपेंड करने के लिए कई बार एक दूसरे से भी दुश्मनी इनकी हो गई। तो आगे चल के शुरुआत में जो पावर के कारण था कॉन्फेडरेसी, वही उनकी वीकनेस का कारण भी बना, क्योंकि कोई सिंगल पावर सेंटर नहीं है, हर कोई अपनी मर्जी का मालिक हो गया और हर कोई अपने self interest and vested interest के लिए एक्सपेंशन करना चाह रहा है। इतना क्लियर है? कोई डाउट है तो प्लीज पूछते चलिएगा, ठीक है जी। तो बाजीराव फर्स्ट के बारे में इतना याद रखिएगा कि इन्होंने मुगल एम्पायर के खिलाफ बहुत सारी लड़ाइयां लड़ी, निजाम ऑफ हैदराबाद के खिलाफ भी लड़ाइयां लड़ी, सिद्दी ऑफ जंजीरा के खिलाफ एंड राजपूत किंगडम के खिलाफ भी लड़ाई लड़ी। इन्होंने 1737 में दिल्ली पे रेड भी किया और पुर्तगालियों के साथ भी इनकी काफी इंपॉर्टेंट लड़ाई हुई है। एंड साथ ही साथ जो इनका रिलेशन था मस्तानी बाई के साथ, वो अलग-अलग मूवीज में अलग-अलग तरीके से अडेप्ट किया गया, उसके अलग-अलग वर्जन दिखाए जाते हैं। बाजीराव के एक ब्रदर भी हैं जिनका नाम है चिमाजी अप्पा और दो छोटी बहनें अनुबाई और भीऊबाई, ठीक है जी। तो ये चिमाजी अप्पा का भी काफी इंपॉर्टेंट रोल है, इसको भी आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि वो भी एक तरीके के पावर सेंटर है, पेशवा के भाई हैं, तो काफी पावर वो भी होल्ड करते हैं। इनकी मुख्य लड़ाई निजाम के साथ थी, दिल्ली पे भी इन्होंने कब्जा किया था, दक्कन पे भी हमला इन्होंने किया था और साथ ही साथ बुंदेलखंड वाले इलाके पे भी इन्होंने कंट्रोल किया था।
ठीक है, तो बाजीराव की गद्दी के बाद ऐसा माना जाता है कि बाजीराव ने 20 साल की उम्र, 20 साल के जो अपने कैरियर में 41 लड़ाइयां लड़ी, जिसमें से एक भी लड़ाई उन्होंने नहीं हारी थी। फोर्टी फर्स्ट लड़ाई में उनकी जान चली जाती है और वो सारा वो आपको एक रफ आइडिया मिलता भी है अलग-अलग सोर्सेज से। अब अगली बात करते हैं बालाजी बाजीराव के बारे में, जो कि इनके बड़े बेटे हैं बाजीराव। अब इनका नाम कैसे आया? इनका नाम देखिए बाजीराव इनके फादर के नाम से और बालाजी इनके ग्रैंडफादर के नाम से आया। अब शाहू महाराज के बाद अगले जो पेशवा है उनका नाम है रामराज। पर रामराज को पावर को पूरा तरीके से अपने हाथ में रखने के लिए पेशवाज उनको अपने कंट्रोल में रख रहे हैं, उनको इम्प्रीजन कर लिया गया सतारा के इलाके में और सारी पावर पेशवा के हाथ में, जिनका नाम है बालाजी बाजीराव। पेशवा के टाइम पीरियड में मुगल एम्पायर के साथ ये समझौता हुआ और इस समझौते के बाद पेशवा ने ये एश्योरेंस दिया मुगल एम्परर को कि जब भी मुगल एम्पायर पे हमला होगा इंटरनल या एक्सटर्नल सोर्सेज से, तो मराठास उनका डिफेंस करेंगे और उसके बदले में उनको आगरा अजमेर का चौथ टैक्स कलेक्ट करने की परमिशन मिलती। तो एक तरीके से ये ऐसा रिश्ता है कि हाँ जी, हम आपको डिफेंड करेंगे आपके एनिमीज से, लेकिन उसके बदले में हमको आगरा अजमेर का टैक्स कलेक्शन हम करेंगे। नॉर्थ वेस्ट प्रोविंसेस का जो चौथ है वो भी कलेक्ट हम करेंगे। तो अब आप समझिए कि मुगल एम्पायर कैसे वीक होता जा रहा है और MARATHA EMPIRE बालाजी बाजीराव के टाइम पीरियड में कैसे स्ट्रांग हो रहा है। बालाजी बाजीराव को अगर आप लोगों ने मूवी देखी होगी तो उनमें आपने इनका नाम सुना होगा नाना साहिब। ये नाना साहिब वही है जो काशीबाई जी के बड़े बेटे थे। मस्तानी बाई के जो बेटे हैं जिनका नाम शमशेर बहादुर रखा जाता है, शमशेर बहादुर के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो कौन है जी ये? ये नाना साहिब है जिनको बालाजी बाजीराव के नाम से जाना जाता है। एंड ये 1761 तक पेशवा रहे थे। और 1761 में लेकिन एक बहुत ऐसी बड़ी चीज होती है जो मराठा एम्पायर्स को पूरी तरीके से शेक करके हिला के रख देती है, उसके बारे में समझना हमारे लिए काफी ज्यादा जरूरी है। तो हम अब उसको समझते हैं। That is third battle of Panipat. तो थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के ऊपर अभी एक मूवी भी आई थी कुछ टाइम पहले। उस मूवी को गोवारिकर साहब ने बनाया था, उसमें अभिनय किया था अर्जुन कपूर ने। अर्जुन कपूर जी जो सदाशिव राव भाऊ के रोल में थे और अहमद शाह अब्दाली का कैरेक्टर प्ले किया गया था बाय संजय दत्त। अगर आप लोगों ने मूवी देखी होगी तो आप लोगों को समझ में आएगा कि मूवी को कैसे स्ट्रेच किया गया था और बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स थे।
तो ये third battle of Panipat Ahmad Shah Abdali का हमला है जी। ये अहमद शाह अब्दाली कौन है? ये अहमद शाह अब्दाली पहले भी आया था और ये नादिर शाह का कमांडर था। नादिर शाह वही है जो मोहम्मद शाह रंगीला से कोहिनूर और पीकॉक थ्रोन लूट के लेके जाएगा, मोहम्मद शाह रंगीला मुगलों का राजा। तो आपको पता है रफ मैप में अगर मैं समझाने की कोशिश करूं, यह एक तरीके की सिंबल। तो मान लीजिए दिल्ली है, दिल्ली के बाद इधर पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद इधर अफगानिस्तान। तो अफगान हमला करते रहते थे, दिल्ली के इलाके से लूटपाट लेके उधर ले, सामान लेके जाया करते थे। और नादिर शाह या इवन और बहुत सारे अफगान आते रहे, तो नादिर शाह के साथ अब्दाली भी आया करता था और इसने काफी लूट एंड प्लंडर किया था। और दिल्ली का नवाब था मोहम्मद शाह रंगीला। ये लूटपाट आगे के टाइम पीरियड में भी चलती रही। नादिर शाह के डेथ के बाद उसका कमांडर अहमद शाह अब्दाली बार बार आता था और लूटपाट लेके चला जाता। कुछ बार हारे भी हैं अफगान और कुछ बार जीते भी। 1761 में फिर से हमला होना वाला है। इस पूरे बैकग्राउंड में पूरी फोर्स तैयार की गई है जिसको लीड करे सदाशिव राव भाऊ और आने वाले पेशवा जिनका नाम है विश्वास राव। अब क्योंकि अफगान आ रहे थे तो उनकी फोर्सेस स्ट्रांग थी, इसलिए कॉन्फेडरेसी बनाई गई, बहुत सारे लोगों को अपने साथ लिया गया। उधर से अफगान जो अहमद शाह अब्दाली है उन्होंने इंडिया के बहुत सारे लीडर से, बहुत सारे राजाओं से मदद मांगी on the name of religion और बाकी सारे अलग अलग फैक्टर्स। तो इस पूरे बैकग्राउंड में ऐसा बोला जाता है कि अवध के नवाब हो गए और कुछ उत्तराखंड के भी एक दो नवाब थे जिन्होंने अहमद शाह अब्दाली का साथ दिया था। तो दोनों तरफ से कॉन्फेडरेसी तैयार थी, दोनों के बीच में लड़ाई होना तय था और लड़ाई होती भी। इस पूरी लड़ाई में शमशेर बहादुर जो कि मस्तानी बाई के बेटे थे, बा, बाजीराव के बेटे, वो भी पार्टिसिपेट करते। लेकिन जैसा कि आपको पता है ये लड़ाई में हार होती है मराठास की और जीत होती है अहमद शाह अब्दाली की, और इसमें बहुत सारे एक आगे आने वाले लीडर्स की डेथ हो जाती है। वो लोग जो लीड करने वाले थे, कैपेबल थे, उनके बहुत सारे ऐसे जनरल्स, ऐसे कमांडर, सदाशिवराव भाऊ, इन सब की डेथ हो जाती है, जो कि एक बहुत बड़ा झटका था, क्योंकि आपके इंपॉर्टेंट लोग जो कि आ, आपको आपको आगे लीड करने वाले थे, उनकी डेथ के बाद अब आप सोचिए, क्योंकि एम्पायर की पावर डिपेंड करते हैं कि कौन से लोग उसको चला रहे हैं, कैसे लोग उनको चला रहे हैं, और जब वो वीक हो गए, आपके मेन प्लेयर जा चुके हैं, तो एक डाउनफॉल देखने को मिलेगा।
और इसका जो मेन कारण बोला जाता है वो था लैक ऑफ यूनिटी, क्योंकि जितने भी मराठा चीफ्स थे या बाकी सारे और ग्रुप थे उनके बीच में कोई ऐसा कंसेंसस नहीं था और कुछ प्लेयर्स का बिट्रेयल भी बोला जाता है कि ये इंपॉर्टेंट फैक्टर था जिसकी वजह से इस बैटल में हार हुई थी मराठास की। और ये हार खाली मराठास को ही नहीं चुभी, इसका फायदा अंग्रेजों को भी मिला, क्योंकि अंग्रेजों को ये समझ में आया कि मराठास जो कि पूरी मेन पावर है, जो मेजॉरिटी एरिया को कंट्रोल करते हैं इंडिया के, उनकी भी वीकनेसेस है, वो भी हार चुके हैं। तो इसके बाद क्योंकि अब ये हार हो चुकी है तो एक तरीके से क्लियरिटी मिल गई, एक तरीके से सिग्नल मिल गया है कि अब रास्ता क्लियर है ब्रिटिशर्स के। तो शिवाजी महाराज के एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात कर लेते हैं और बाकी सारे फैक्टर्स के बारे में बात कर लेते हैं। आगे की जो लड़ाई है पेशवा माधव राव के टाइम पीरियड से क्या हुआ, कैसे रिवाइवल होता है, ये सारी चीजें हम लोग आगे पढ़ेंगे मॉडर्न वाले टाइम। शिवाजी महाराज काफी एक्सटेंसिव टेरिटरीज थी उनके पास महाराष्ट्र, कर्नाटक एंड तमिलनाडु के इलाके में। इनके जो एम्पायर था शिवाजी महाराज का, उसको दो पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हैं। एक वो है स्वराज जो कि खुद का किंगडम है, और दूसरा है मुल्क के कादिम। सॉरी, स्वराज को मुल्क के कादिम बोला जाता था और उसके अलावा कुछ एक अनडिफाइंड बेल्ट हुआ करती थी, यानी एक वो एरिया जो कि डायरेक्ट पूरा खुद के कंट्रोल में, और दूसरा एरिया वो है जिसमें से सिर्फ टैक्स का कलेक्शन किया जाता है, चौथ। तो वो चौथ का जब कलेक्शन किया जाता है वहां पे एडमिनिस्ट्रेशन शिवाजी महाराज का हो, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। जैसा भी मैंने बताया कि दूसरे से उसकी सेफ्टी के बदले में भी चौथ कलेक्शन की जिम्मेदारी ले ली गई। तो अगर वहां से चौथ कलेक्ट करे, इसका ये मतलब नहीं कि वहां एडमिनिस्ट्रेशन भी मराठास का हो, एडमिनिस्ट्रेशन वहां पे लोकल राजाओं को भी करना पड़ सकता था और लोकल राजा करते भी थे। तो चौथ मतलब नाम से ही पता चल रहा है 1/4 टैक्स कलेक्शन। शिवाजी महाराज ने पूरे एडमिनिस्ट्रेशन को हिंदुआइज्ड किया, हिंदूज को काफी हाई ऑफिसेज में अपॉइंट किया गया, उर्दू को रिप्लेस कर दिया गया, पर्शियन को रिप्लेस कर दिया गया बाय मराठी लैंग्वेज। इनकी मदद करने के लिए 8 ऑफिसर्स का एक कॉन्फेडरेसी ग्रुप था जिसको कहते थे Ashtapradhan. What were these officers called? These officers were known as Ashtapradhan. Ashtapradhan में कौन कौन हुआ करते थे? पेशवा। पेशवा यानी prime minister, and he was the in charge of general administration.
उसके बाद अमत्य या मजूमदार आते हैं जो कि minister of finance and revenue. तो देखिए ये आठ ऑफिसर में से ही पेशवा आगे चल के मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, specially from the time period of Balaji Vishwanath, जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया। देन अमत्य या मजूमदार जो कि मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस या रेवेन्यू है। आफ्टर दैट कम्स वकिया नाविस या मंत्री, जिनको हम होम मिनिस्टर कहते हैं। दाबीर या समंत फॉरेन अफेयर इनके कंट्रोल में है। शुरू नाविस या सचिव ये रॉयल कॉरेस्पॉन्डेंस है या सेक्रेटरी है। पंडित राव मिनिस्टर ऑफ रिलीजन है। सर ए नौबत या सेनापति कमांडर इन चीफ है। सेनापति का मतलब आपको पता ही है, और न्यायाधीश का मतलब पता है, न्याय के अधीश, न्यायाधीश यानी वो चीफ जस्टिस जो कि जुरिस्डिक्शन के ऊपर कंट्रोल रखते हैं, जो कि सिविल और क्रिमिनल केसेस के लड़ाइयां देखते हैं। न्यायाधीश और पंडित राव नॉर्मली लड़ाइयों में नहीं जाया करते थे, बाकी सबका पार्ट लड़ाइयों में इन्वॉल्वमेंट होता था, क्योंकि पंडित राव जी का काम रिलीजन से रिलेटेड है, इसलिए उनका लड़ाइयों में इन्वॉल्वमेंट जनरली नहीं हुआ करता था। ठीक है जी। पेशवा और सचिव एंड मंत्री को कई बार प्रोविंसेस के इंचार्ज भी बनाया जाता था। पंडित राव एंड न्यायाधीश को वॉर में सर्व नहीं करना होता था, बाकी सबको सर्व करना होता था जब भी जरूरत पड़ती थी, जहां पे भी अपॉइंट किया जाता था बाय छत्रपति। अपनी डिपार्टमेंटल ड्यूटीज में ये आठों के आठों मिनिस्टर्स की मदद करने के लिए आठ अलग क्लर्क्स हुआ करते थे, आठ अलग उनका सब स्टाफ हुआ करता था। यानी पेशवा की मदद करने के लिए आठ अलग ऑफिसर्स होंगे। ऐसे ही सामंत की मदद करने के लिए भी आठ यही ऑफिसर्स यानी होंगे। तो ऑफिसर्स कौन-कौन से हुआ करते थे? दीवान यानी सेक्रेटरी, मजूमदार, मजूदा, मजूमदार का मतलब है ऑडिटर या अकाउंटेंट, फर्निस का मतलब है डिप्यूटी ऑडिटर, सबनिस या दफ्तरदार का मतलब है ऑफिस इंचार्ज, कारखानिस यानी कमिसरी का मुखिया, चितनिस यानी कॉरेस्पॉन्डेंस क्लर्क, जामदार यानी ट्रेजरर एंड पोतिस, पोतनिस यानी कैशियर। आज की डेट में भी आप जाइए, देखिए किसी भी चीज के बेसिक फंडामेंटल को समझिए आप लोग कि कभी भी काम किया जाता है तो आपको ऐसे ही पावर या काम को डिसेंट्रलाइज करना पड़ता है, अदरवाइज काम कैसे करेंगे। आप फॉर एग्जांपल बैंक में जाइए और बैंक में कैशियर भी वही इंसान है, अकाउंटेंट भी वही है, सिक्योरिटी का काम भी वही करता है, तो क्या वो बैंक काम कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। ऐसे ही हर एक इंस्टीट्यूशन में आपको काम डिवाइड करना पड़ता है। तो दीवान, मजूमदार, फर्निस, सबनिस, कारखनी, चितनिस, जमदार एंड पोतनिस, ये सब एक इंपॉर्टेंट मिनिस्टर की मदद करने के लिए आठ सब मिनिस्टर हैं जो उनके अंडर में काम करते हैं।
ये सब लोग छत्रपति की गाइडेंस के अंडर में काम किया करते थे। रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें तो मराठास के जो रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन था ये ज्यादातर फॉलो करता था मलिक अंबर के एडमिनिस्ट्रेशन के मेथड्स को। मलिक अंबर कौन था? जो अहमदनगर का एक इंपॉर्टेंट ऑफिसर था और उसका रेवेन्यू सिस्टम काफी ज्यादा पॉपुलर था। शिवाजी महाराज ने जागीरदारी सिस्टम को अबॉलिश किया था और उसको रिप्लेस किया गया था विथ रैयतवारी सिस्टम। तो ये कई बार पूछा जाता है कि रैयतवारी सिस्टम अंग्रेजों के आने से पहले किसने इंप्लीमेंट किया था, तो ये रैयतवारी सिस्टम मराठास ने इंप्लीमेंट किया था। रैयतवारी मतलब लोगों से डायरेक्ट टैक्स लेना, रैयत मतलब फार्मर्स होता है, तो फार्मर्स से डायरेक्ट मराठास के ऑफिसर्स जाएंगे और टैक्स लेंगे रादर देन जमींदारी या जागीरदारी। तो जागीरदारी का मतलब यह कि जागीर होगी और जागीरदार टैक्स कलेक्ट करके देगा और अपना शेयर रख लेगा। तो इसकी वजह से रैयतवारी सिस्टम की वजह से जो हेरिडिटरी रेवेन्यू ऑफिसर्स थे उनकी पावर इंक्रीज होती। जैसे कि देशमुख, अभी आप लोगों ने एक पॉपुलर एक्टर का नाम है, उनके सरनेम देखे होंगे। इवन महाराष्ट्र के पुराने सीएम का नाम विलासराव देशमुख। देश पांडे, पाटिल, कुलकर्णी, ये सारी कास्ट आज की डेट में भी आपको देखने को मिलती। शिवाजी महाराज के टाइम पीरियड में भी लैंड के ऊपर मिरासादार का जो कंट्रोल था उसका काफी अच्छे से कंट्रोल किया जाता था, उसको अच्छे से सुपरवाइज किया जाता था। मराठास का रेवेन्यू सिस्टम काठी सिस्टम ऑफ मलिक अंबर से इन्फ्लुएंस था। इसके अकॉर्डिंग पूरी जमीन को रॉड या काठी से नापा जाता था, उसके हिसाब से पूरा लैंड रेवेन्यू एसेस किया जाता था कि कितना टैक्स होना चाहिए कितना टैक्स नहीं होना चाहिए। चौथ एंड सरदेशमुखी इस टैक्सेशन के अलावा बाकी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इनकम यही थे, चौथ एंड सरदेशमुखी। तो जो लैंड रेवेन्यू तो है ही, उसके अलावा भी जो एरिया कंट्रोल में उससे चौथ लिया जा रहा है, और क्योंकि बाकी सारे इलाके के मुखिया हैं तो सरदेशमुखी भी लिया जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट तरीके हैं, ये इंपॉर्टेंट टैक्स हैं जो कलेक्ट किए जा रहे हैं। चौथ एंड सरदेशमुखी क्या है कि मराठा टैक्स ले रहे हैं कि हम आपका प्रोटेक्शन कर रहे हैं फ्रॉम फॉरेन इन्वेजन या किसी और मराठा की सोल्जर का इंटरफेरेंस नहीं होगा, बस आपको हमको वन बाय फोर देना पड़ेगा चौथ। तो यानी अगर चार पूरे हिस्से उसमें से वन बाय फोर्थ आपको हमको देना पड़ेगा, तो ये क्या है, चौथ है। इसको हिंदी में चौथ बोलते हैं और इसका टैक्स का नाम भी चौथ है। दूसरा सरदेशमुखी, इसके अलावा दस परसेंट का एडिशनल टैक्स आपको इस वजह से देना पड़ेगा कि जितने भी देशमुख हैं उनका मुखिया हूं मैं, तो मैं सबका मुखिया हूं, तो सरदेशमुखी हूं मैं।
तो सरदेशमुखी की पोजीशन देसाई या देशमुख के ऊपर हुआ करती थी। तो लीडर होने के नाते मेरा एक क्लेम बनता है टैक्सेशन के ऊपर, इसको बोला जाता था सरदेशमुखी। स्टेट टैक्स के रूप में कैश पेमेंट की बात करता था, स्टेट का शेयर थर्टी परसेंट हुआ करता था, पर बाद के टाइम पीरियड में इसको इंक्रीज करके फोर्टी परसेंट कर दिया गया था। एग्रीकल्चर को इंकरेज किया जाता था एंड फेमाइन के टाइम पीरियड में ग्रेन एंड मनी सप्लाई किए जाते। कुछ इसी तरीके का इन्वॉल्वमेंट आप देखेंगे संभाजी महाराज के टाइम पीरियड में भी, शिवाजी महाराज के टाइम पीरियड में भी, क्योंकि एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट और वहीं से सारा टैक्सेशन का कलेक्शन इंपॉर्टेंट वहीं से आ रहा है। मिलिट्री सिस्टम की बात कर लेते, थोड़ा सा और इस पे पोर्शन बचा है जिसको हम फिनिश करेंगे। तो देखिए, क्योंकि इनको लगातार लड़ना है पुर्तगालियों से, मुगलों से, मैसूर से भी लड़ाई हो रही है, कई कई बार हैदराबाद के निजाम से भी लड़ाई हो रही है, इसलिए आर्मी बहुत स्ट्रांग चाहिए आपको। जब आपके एनिमी इतने ज्यादा हो तो आपको आपकी सिर्फ आर्मी ही बचा सकती है। तो सोल्जर्स को कैश में पेमेंट किया जाता था, पर बड़े जो चीफ और कमांडर हुआ करते थे उनको जागीर दे दी जाती थी कि आपकी जागीर है। इसको सरंजाम या मोकस भी बोला जाता था। आर्मी में मवाली यानी फुट सोल्जर हुआ करते थे, कैवलरी हुआ करते थे और इक्विपमेंट होल्डर हुआ करते थे, और नेवी भी कहीं ना कहीं डेवलप थी। तो कौन कौन से ऑफिसर थे? देखिए, मुखिया का नाम है सर नौबत, जिसको सेनापति भी बोला गया। किलादार वो है जो ऑफिसर ऑफ फोर्ट है, जो किले की जिम्मेदारी है जिसके पास। नायक है जो कि इन्फेंट्री का यूनिट का मुखिया है। हवलदार वो है जिसके अंडर में पांच नायक काम करते हैं, जुमलादार को भी हेड ऑफ फाइव नायक बोला गया। घुराव वो है जो वो बोट्स जिनमें गन लगी हुई है, तो ऐसी बोट डेवलप कर ली गई थी क्योंकि पुर्तगालीज के साथ लड़ना है। मैंने भी आपको बताया जंजीरा के आइलैंड पे जब हमला किया गया तो बिना नेवी के तो आप नहीं कर सकते, तो इनकी स्पेशल टाइप की बोट हुआ करती थी जिसपे बंदूकें लगी हुई होती थी, उसको घुराव बोलते थे। फिर गलीवत आता है एंड पैक आता है। पैक मतलब फुट सोल्जर, ये पूछा जाता है पैक कौन होता है। और गलीवत है यानी वो रोइंग बोट जिसमें 40 से 50 रोवर्स होते हैं। तो आर्मी एक इंपॉर्टेंट था। आर्मी को सिर्फ रेनी सीजन के टाइम पीरियड में रेस्ट दिया जाता था, बाकी सारे टाइम ये अपने एक्सपेडिशन में लगी रहती थी। इवन पिंडारिस इनके साथ अकम्पनी किया जा करते थे, ये मर्सेनरीज थे। इनका ये काम था कि ये लूट की मदद किया करते थे मराठास की, और जैसे ही मराठास किसी इलाके को जीता करते थे तो वो इलाके को लूट एंड प्लंडर करने के लिए पिंडारिस को दे दिया करते थे। ये पिंडारिस का नाम याद रखिएगा, जब मैं थर्ड एंग्लो मराठा वॉर बताऊंगा तो उसके इंपॉर्टेंट कॉसेज में पिंडारिस भी थे।
कि कैसे ब्रिटिशर पिंडारीज को टारगेट करते हैं और ये बात मराठास को पसंद नहीं आती है क्योंकि मराठास के ये अलाई हुआ करते थे। ये मर्सेनरीज थे, लूट एंड प्लंडर का काम किया करते थे उन इलाकों में जिसमें मराठास जीत जाया करते थे और लड़ाई में उनकी मदद किया करते थे, उसके बदले में ही लूट एंड प्लंडर किया करते थे। इसको पिंडारीज जो कलेक्ट किया करते थे उसको पल पट्टी कहते थे, जो कि 25% हुआ करता था टोटल वॉर बूटी का, 25%। इसके अलावा कुछ एडिशनल फोर्सेस की बात करते हैं। एडिशनल फोर्सेस में इस तरीके से समझिएगा कि देखिए कुछ वतनदार है जो अपनी फोर्सेस लेके आ रहे हैं। वतनदार यानी वो लोग हैं जो फ्यूडल लॉर्ड्स है एक तरीके से, ठीक है। जो लोग लॉयली काम करते थे उनकी सर्विसेज को अवार्ड भी किया जाता था और इन केस मान लीजिए किसी सोल्जर के परिवार की या किसी सोल्जर की डेथ हो गई तो उसके परिवार की देखभाल राजा की तरफ से की जाती थी। तो शिवाजी महाराज के टाइम पर में आर्मी काफी ज्यादा डिसिप्लिन थी और कभी भी मिलिट्री स्टाफ के परफॉर्मेंस को नीचे गिरने नहीं दिया गया, उसके लेवल को नीचे गिरने नहीं दिया गया। इवन मॉस्क का डिस्ट्रक्शन को भी फॉरवर्ड किया गया और book of God and woman को टच करना ये सब अलाउ नहीं था। शिवाजी महाराज एक बॉर्न लीडर थे। छोटी उम्र से ही आप देखिए कैसे उन्होंने छोटी सी जागीरदारी से स्टार्ट किया था और कैसे कितना बड़ा एम्पायर उनके टाइम पीरियड में बना। तो इनका सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन ये है कि उन्होंने सारे मराठास को इकट्ठा किया और उनके अंदर एक सेंस भरा सेल्फ प्राइड का, सेक्रीफाइस का एंड शिवलरी का। रिलीजन की बात करें तो टॉलरेंस था। प्रोटेक्टर ऑफ the Hindus है, हिंदू फेथ को बचाना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी सारी फेथों को हमला किया गया, नहीं, डिफेंस किया गया जी। इस्लाम और बाकी सारे रिलीजन के खिलाफ ऐसा आउट एंड आउट आपको ऐसा हमला नहीं देखने को मिलेगा, थोड़ा टॉलरेंस कंपैरेटिवली था। He was a good organizer, conqueror and administrator. तो वो पूरे इलाके में जो काफी ज्यादा कियोस था, काफी ज्यादा इंस्टेबिलिटी थी, उसको स्टेबिलिटी देने का इंपॉर्टेंट काम शिवाजी महाराज के टाइम पीरियड में हुआ। ठीक है जी। तो ये सारी चीजें हैं और जैसा मैंने बताया रैयतवारी सिस्टम रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन में लगाया गया ताकि फार्मर से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश किया जा सके और सारी कास्ट एंड ट्राइब मेंबर्स को इन्वॉल्व किया गया था आर्म फोर्सेस में, अलग अलग जगह पे एम्प्लॉय किया जाता था। ऐसा कोई फिक्स नहीं था कि हाँ जी ये पर्टिकुलर कास्ट ही आर्मी में जाएगी या ऐसा कुछ होगा, नहीं। इन जनरल लिबर्टी थोड़ी थी, टॉलरेंस था, कोई भी ऑफिस हेरिडिटरी नहीं था। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ the force पे काफी ज्यादा ध्यान दिया गया था क्योंकि मराठास की सारी पावर उनके किलों से ही आती थी। ज्यादातर किलों पे कंट्रोल मराठा के इलाके पे, दक्कन के इलाके पे मराठास का था।
तो प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बात करते हैं। तो प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन में देखिए शिवाजी महाराज का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो चार प्रोविंसेस में डिवाइड था। हर एक प्रोविंसेस के मुखिया को ममलतार या वाइसरॉय बोला जाता था। हर प्रोविंस को डिवाइड किया गया था कुछ डिस्ट्रिक्ट्स एंड विलेजेस के अंदर, और विलेजेस भी अपने आप में एक ऑर्गेनाइज इंस्टीट्यूशन के रूप में डेवलप किए गए थे कि विलेजेस अपना डेवलपमेंट खुद देख सकते। गांव के मुखिया को देश पांडे या पटेल बोला जाता था और यही हेड हैं जो पूरे गांव का मैनेजमेंट किया करते थे। सेंटर की तरह यहाँ के भी एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने के लिए आठ मिनिस्टर का ग्रुप था, जिसमें सर एक कारकुन या प्रांत प्रांतपति मुखिया हुआ करता था। तो जैसा सेंटर में एडमिनिस्ट्रेशन है वैसा ही सिस्टम को रेप्लिकेट करके लोकल लेवल पे भी चलाया जा रहा है, ताकि हर एक लेवल पे ग्रुप ऑफ एडवाइजर हो जो कि मदद करे ऑफिसर्स की उनके अच्छे काम करने में। तो मराठास के कॉइनेज के बारे में बात करते हैं। मराठास का कॉइनेज आपको अलग अलग टाइम पीरियड में डेवलप होता हुआ दिखेगा। कॉपर कॉइन जो इशू किया जाता था वो बाहमनी किंगडम से इन्फ्लुएंस था, जो कि बाद में अहमदनगर के जो कॉपर फैलस नाम के सिक्के से इंस्पायर्ड था। मुगलों के सिक्कों का थोड़ा सा आपको रेफरेंस देखने को मिलता है मराठास के सिल्वर सिक्कों में, और विजयनगर एम्पायर के सिक्कों से इंस्पायर्ड था गोल्ड का सिक्का। जब शिवाजी महाराज का कोरोनेशन हुआ तो बहुत सारे गोल्ड के सिक्के, गोल्ड ह्यून्स इशू किए गए। शिवराय नाम के कॉपर के सिक्के भी बहुत ह्यूज अमाउंट में इशू किए गए, उनका नाम है शिवराय। पेशवा के टाइम पीरियड में थोड़ा सा चेंज आता है। पेशवास के टाइम पीरियड में बहुत ज्यादा सिल्वर के सिक्के इशू किए गए और उनमें हिंदू स्टाइल मिंट मार्क दिए गए और देवनागरी भाषा में लेजेंड लिखे गए हैं, जो नॉर्मली पर्शियन भाषा में लिखे जाते थे during the time period of Mughal coins. तो मराठास के कॉइन्स में आपको हाई डिग्री ऑफ सोफिस्टिकेशन नहीं देखने को मिलेगा, सिंपल कॉइन देखने को मिलेंगे। तो कौन कौन से सिक्के थे, उनका नाम, उनका जो नेचर है सिक्कों का बदलता रहा है। अंकुश है, पैलेस नाम का सिक्का है, फनाम है, गानी है, हन है, नागफनी है, नजराना है, रुपया है और शिवराय है। शिवराय जैसा मैंने बताया कॉपर का सिक्का है, रुपया है जो सिल्वर का सिक्का है, नजराना है ये वो है जो कि एक्चुअली में कॉइन्स के नाम पे गिफ्ट दिया जाता है ताकि राजा की नजर उतारी जाए।
ऐसे ही कॉपर की छोटी करेंसी को फैलस बोला गया है। अंकुश वो सिक्का है जिसमें लॉर्ड गणपति की इमेज देखने को मिलती है। तो ये कुछ ऐसे सिक्के हैं जो कि आपको मराठास के टाइम पीरियड में देखने को मिलेंगे। तो यही हमारा मराठास का पोर्शन था जो कि हम लोगों ने आज फिनिश किया। इसके आगे वाली जो मराठास की कहानी है वो हम मॉडर्न का पार्ट पढ़ते हैं, जिसको हम एंग्लो मराठास वॉर कहते हैं। तो अभी मरा, जो मराठास की लड़ाई होगी वो ब्रिटिशर्स से होगी, तो ब्रिटिशर्स को पहले स्टैब्लिश भी तो करना पड़ेगा, अभी तो हमने ब्रिटिशर्स की एंट्री भी नहीं पड़ी। तो ये सारा जो पोर्शन है एंग्लो मराठा वॉर वाला, हम ये पढ़ते हैं मॉडर्न वाले पार्ट के साथ। तो आज हम इस सेशन को अब यहीं रैप अप करते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, प्लीज पूछ लीजिएगा। हम लोगों ने संभाजी महाराज के बारे में बात किया, राजा राम जी के बारे में बात की, उनकी वाइफ ताराबाई के बारे में बात की, एंड देन बात की शाहू के अंडर में कैसे अलग अलग पेशवाज ने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया एंड कैसे पेशवाज ने अपने एरिया को एक्सपेंड कराया, और फिर थर्ड बैटल ऑफ पानीपत के बाद क्यों डाउनफॉल देखने को मिला। देन हम लोगों ने बात की एडमिनिस्ट्रेशन के अलग अलग एस्पेक्ट के बारे में। इसके अलावा कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप लोग पूछ सकते हैं। आप लोगों के पास मेरा नंबर है double nine double one six seven five double three zero. एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट ये भी है कि जो लोग पीजीटी history की तैयारी कर रहे हैं, अरुणाचल के स्टूडेंट्स, अरुणाचल पीजीटी history, तो नया बैच स्टार्ट हो रहा है इस संडे से। जो भी इंटरेस्टेड है, ये मेरा नंबर है double nine double one six seven five double three zero, इस पर आप लोग मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए, थैंक यू जी। अच्छे से पढ़ते रहिएगा, रिवाइज करते रहिए, कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो प्लीज़ पूछते रहिएगा। इसको यहीं रैप अप किया जाएगा। अगले सेशन में हम लोग सूफी एंड भक्ति मूवमेंट को कवर करने की कोशिश करेंगे एंड देन आपका जो मिडिवल वाला मेजर पोर्शन है वो फिनिश हो जाएगा। देन मॉडर्न वाला जो पार्ट है हम उसको इंट्रोड्यूस करेंगे, पुर्तगालियों के बारे में हम पढ़ेंगे, बाकी सारे प्लेयर्स के बारे में पढ़ेंगे, कैसे उन्होंने इंडिया पे कब्जा किया और कैसे फिर हमारे देशभक्त, हमारे महान क्रांतिकारी, हमारे लीडर्स ने देश को आज़ाद कराया और हमको इंडिपेंडेंस मिली। तो ये सिलसिला जारी रहेगा। गुड नाइट। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, आपके जो भी रिव्यूज़ हो, रिकमेंडेशंस हो, आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। Good night, see you all in the next lecture.